अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास के urdu kahkasha book. जो हम लोग चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि ये चैप्टर जो है ना, ये एक नज़्म है, यानी कि कविता, पोएम इंग्लिश में बोलते हैं। तो पोएम यानी कि कविता को उर्दू में क्या कहते हैं? नज़्म। तो ये चैप्टर जो है ये एक नज़्म है, और वो भी नहीं तो ये एक ज़रीफ़ाना नज़्म है। ज़रीफ़ाना नज़्म उसे कहते हैं जिसमें हंसी मजाक हो, जिसमें तंज़ यानी कि कमेंट हो, उसे को कहते हैं क्या? ज़रीफ़ाना नज़्म। तो ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, इसमें थोड़ी हंसी मजाक भी है। और वैसे इस चैप्टर का नाम देखिए क्या है, चैप्टर का नाम है mutashayer। ये चैप्टर नंबर 16 है, आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के urdu kahkasha book का ये चैप्टर नंबर 16 है। चैप्टर का क्या नाम है? mutashayer। तो सबसे पहले आप लोग mutashayer का मतलब समझिए, लेकिन उससे पहले ये जान लीजिए कि mutashayer नाम के इस चैप्टर के, इस नज़्म यानी कि इस कविता के लिखने वाले जो है ना, यानी कि मुसन्निफ़ लेखक हैं Jafar kamali। ये याद रखिएगा, क्योंकि एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ देता है। और सबसे बड़ी खुशी की बात है कि इनके बारे में हम लोगों को डिटेल्स नहीं पढ़ना है कि इनकी कहाँ पैदाइश हुई, इनकी मृत्यु कब हुई, कहाँ हुई, इन्होंने कितनी किताब लिखी, ये कुछ भी नहीं, आप लोगों के बुक में डिटेल्स कुछ भी नहीं दिया है Jafar kamali के बारे में। तो ये खुशी की बात है, ना इनके बारे में दिया है और ना ही एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछेगा। हाँ, इतना पूछ सकता है कि mutashayer नाम के नज़्म के नज़्म निगार यानी कि मुसन्निफ़ लेखक कौन है, तो Jafar kamali, इतना याद रखिएगा, ठीक। हाँ, तो हम लोग अब समझते हैं कि mutashayer का मतलब क्या होता है। देखिए, mutashayer का मतलब होता है बनावटी शायर, वो शख्स यानी कि वो इंसान जो खुद असली का शायर ना हो, वो रियल का कोई शायर ना हो, वो खुद से शेर व शायरी नहीं लिखता हो, लेकिन हाँ वो अपने आप को शायर कहलवाता हो, और जो असली शायर हैं जब वो शेर लिखते हैं तो उनकी शेर को चुरा कर वो खुद जलसा जुलूस में पढ़ देता हो, उसी को क्या कहते हैं? mutashayer, यानी कि वो रियल का शायर ना हो, बनावटी शायर, नकली शायर को कहते हैं हम लोग क्या? mutashayer। ये याद रखिएगा। तो इस चैप्टर के माध्यम से, इस कविता के ज़रिए यही बात बताने की कोशिश की गई है कि किस तरह जो mutashayer होता है, बनावटी शायर, वो लोगों को ठगता है, किस तरह चापलूसी करता है, उसका पेशा क्या है, ये सारी चीज़ें बताने की कोशिश की गई है कि किस तरह उर्दू के नाम पर ये धोखा देता है लोगों को, और जो असली शायर हैं उनके शेर को चुरा चुरा कर जलसा जुलूस में पढ़ता है, लेकिन फिर भी इस mutashayer की चारों तरफ बुलाया हुआ है, यानी कि सभी लोग इसी को बुलाते हैं, किस तरह लोगों को ठगता है, ये सारी चीज़ें जो है ना आप लोगों को इस कविता के ज़रिए जानने को मिलेगी और पढ़ने को मिलेगी, ठीक। तो चलिए अब मैं इस कविता को पढ़कर यानी कि इस ज़रीफ़ाना नज़्म को पढ़कर उसका मतलब समझाती हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मात्र कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाना मत भूलिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। और जो लोग मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर रखे हैं वो वीडियो को शेयर वगैरह कर दें और लाइक ज़रूर करें, ठीक। तो चलिए अब मैं लेती हूँ बुक और फिर मैं आप लोगों को इस कविता का मतलब समझाती हूँ।
हाँ, तो देखिए Jafar kamali इस नज़्म के शुरुआत में लिखे हैं कि अगर शेर कहता नहीं मैं तो क्या है, मेरे नाम नामी का शोहरा बड़ा है, इनायत है लोगों की जूद वो आता है, या उर्दू का सदका है फ़ज़ल खुदा है, नहीं तेल गर्चे चिरागे सुखन में, बुलावा है फिर भी हर एक अंजुमन में। यहाँ पर इस नज़्म को ऐसे Jafar kamali लिखे हैं ना कि लग रहा है mutashayer खुद बोल रहा है, यानी कि जो बनावटी शायर है वो खुद अपने आप के बारे में बता रहा है, ऐसे लग रहा है, मतलब इस तरह Jafar kamali इस नज़्म को लिखे हैं। तो देखिए इस लाइन का मतलब ये हुआ कि इस लाइन में mutashayer बोल रहा है कि अगर मैं शेर नहीं कहता तो क्या हुआ, अगर मैं शेर नहीं लिखता तो क्या हुआ, मेरे नाम नामी का शोहरा बड़ा है, मेरा नाम और शोहरत सबसे बड़ा है, मेरी चर्चा चारों तरफ होती है, इनायत है लोगों की जूद आता है, या उर्दू का सदका है फ़ज़ल खुदा है। पर बोल रहे हैं कि लोगों की मुझ पर इनायत है, मेहरबानी है, और ये उर्दू का सदका है जिसकी वजह से मुझे दौलत व इज़्ज़त मिल रही है, मैं उर्दू के नाम पर कमा रहा हूँ और लोगों की मुझ पर इनायत है। ठीक है, और भले ही मैं शायर कहने के हकदार नहीं हूँ, नहीं है तेल चिरागे सुखन में, मतलब यहाँ पर बोल रहा है mutashayer खुद कि मैं भले ही शायर कहने के हकदार नहीं हूँ, ठीक है, मैं शायर कहलाने के लायक नहीं हूँ, लेकिन फिर भी जहाँ पर भी महफ़िल सजाई जाती है, जहाँ पर भी जलसा जुलूस होता है, हर एक अंजुमन में, यानी कि हर एक जलसा जुलूस में, हर सजी हुई महफ़िल में मुझको बुलाया जाता है, मेरा बुलावा आता है। सुनाने गज़ल शहर दर शहर जाऊँ, करूँ बन के बिल्ली म्याऊं म्याऊं, जहाँ जाऊँ लोगों को मक्खन लगाऊँ, किसी को खिलाऊँ किसी को पिलाऊँ, रवा चापलूसी का मुझसे है दरिया, उसी बल पर जाता हूँ धनबाद और झरिया। देखिए यहाँ पर जो है ना mutashayer बोल रहा है कि सुनाने गज़ल, मैं गज़ल को सुनाने के लिए शहर दर शहर जाऊँ, यानी कि एक शहर से दूसरे शहर जाता हूँ और वहाँ पर जाकर मैं बिल्ली बन के म्याऊं म्याऊं करता हूँ, यानी कि मुझको तो शेर व शायरी आती नहीं है, गज़ल आती नहीं है, लेकिन फिर भी वहाँ पर मैं बिल्ली बनकर म्याऊं म्याऊं करता हूँ और लोगों की चापलूसी करता हूँ, मक्खन लगाता हूँ लोगों की, मतलब मैं जहाँ जाता हूँ वहाँ पर लोगों को मक्खन लगाता हूँ ताकि लोग मुझको हर जलसा जुलूस में बुलाते रहें और मेरा जो रोज़ी रोटी है वो चलती रहे। किसी को खिलाता हूँ तो किसी को पिलाता हूँ, और रवा चापलूसी का मुझसे है दरिया। और मेरे अंदर जो चापलूसी की ये खूबी है ना वो वाकई में लाजवाब है, मतलब मेरे अंदर चापलूसी करने की एक यूनिक खूबी है। मैं लोगों को बहुत अच्छे तरीके से बेवकूफ़ बनाता हूँ, मक्खन लगाता हूँ और बहुत अच्छे तरीके से मैं चापलूसी करता हूँ, और यही चापलूसी के बल पर ही मैं धनबाद और झरिया जाता हूँ, मतलब उतने बड़े बड़े शहर में मैं क्या जलसा जुलूस में जाता हूँ, इसी चापलूसी के बल पर, मतलब चापलूसी करता हूँ उसी के बल पर मैं धनबाद और झरिया जाता हूँ, मतलब अलग अलग शहर में जाता हूँ। ठीक है, असर कुछ निराला है मेरे बटर में, यही मुझको रखता है शेरी के सफ़र में, कभी इस नगर में कभी उस नगर में, कनाडा में पेरिस में दोहे कतर में, कभी जी हजूरी से थकता नहीं हूँ, गर्ज़ की डगर से बहकता नहीं हूँ। यहाँ पर बोल रहे हैं कि असर कुछ निराला है मेरे बटर में। यहाँ पर mutashayer बोल रहा है, बनावटी शायर, कि मेरे बटर में यानी कि मेरे मक्खन लगाने में कुछ निराला ही असर है, मतलब मेरे मक्खन लगाने में लोगों को जो मैं मक्खन लगाता हूँ उसका असर निराला है, यही मुझको रखता है शेरी सफ़र में। यानी कि ये जो मेरे मक्खन लगाने का तरीका है ना, यही मुझको शेर व शायरी के सफ़र में रखता है। लोगों को मक्खन लगाता हूँ और उन उनसे चापलूसी करता हूँ और लोग मुझको हर जलसा जुलूस में बुलाते हैं और ये जो मक्खन लगाने का तरीका है यही मुझको शेर व शायरी के सफ़र में रखता है। कभी इस नगर में जाता हूँ, कभी उस नगर में जाता हूँ, कभी कनाडा में, कभी पेरिस में, कभी कतर में, ठीक। और कभी भी मैं जी हजूरी से थकता नहीं हूँ। हमेशा लोगों को चापलूसी मतलब लोगों को बेवकूफ़ बनाता रहता हूँ और चापलूसी करता रहता हूँ। गर्ज़ की डगर से बहकता नहीं हूँ मैं मैं अपने काम से पीछे नहीं हटता, मैं लोगों को बेवकूफ़ बनाता ही रहता हूँ, ठीक। किसी दर पे दिन रात धुनी रुमाई, किसी दर पे दी है शिकम की दुहाई, कहीं दुम हिलाई कहीं दुम दबाई, किया ज़बह गैरत को बनकर कसाई, सुखनवर नहीं हूँ सुखनवर बना हूँ, जहान अदब का सिकंदर बना हूँ। यहाँ पर mutashayer कह रहा है कि अगर मैं कहीं जाता हूँ, किसी के दर पर जाता हूँ, किसी के दरवाजे पर जाता हूँ, तो वहाँ पर दिन रात बैठ जाता हूँ और वहाँ के लोगों से अपने गिले शिकवे सुनाता हूँ, अपनी शिकम की दुहाई देता हूँ, ताकि वहाँ के लोग जो है ना मुझ पर तरस खाकर मुझे जलसा जुलूस में बुलाएँ और मुझे खाने पीने के लिए कुछ दें, ठीक। कहीं दुम हिलाता हूँ शेर व शायरी के लिए, मतलब जलसा जुलूस में मुझे लोग बुलाए, इसके लिए मैं कहीं दुम हिलाता हूँ और कहीं दुम दबा के भागता हूँ। सुखनवर नहीं हूँ लेकिन सुखनवर नहीं हूँ सुखनवर बना हूँ, यानी कि मैं शायर नहीं हूँ लेकिन शायर बना हूँ, अपने आप को शायर कहलवाता हूँ, जहान अदब का सिकंदर बना हूँ, यानी कि इस अदब के जहान में, इस अदब की दुनिया में मैं सिकंदर यानी कि बादशाह बना हूँ। मैं हमेशा उर्दू को चूना लगाता हूँ। कौन बोल रहा है? mutashayer। जो तज़मीन लिख दे वह है यार मेरा, जो पैरोडिया दे वह गमख्वार मेरा, नवाजे जो नज़मों से मेमार मेरा, जो दीवान दे दे वह सरदार मेरा, चले बस तो वाही की पूंजी उड़ा लूँ, मैं दीवान अकबर पे कब्ज़ा जमा लूँ। यहाँ पर बोल रहा है mutashayer कि जो तज़मीन लिख दे, यानी कि वो जो लोग मेरी मदद करें इस चापलूसी करने में, यानी कि जो असली शायर है वो अगर शेर लिखता है, नज़्म लिखता है या फिर गज़ल लिखता है, तो जो लोग मुझको ला कर दे दे असली शायर का लिखा हुआ शायरी, ठीक, या फिर नज़्म या फिर गज़ल कुछ भी ला कर दे दे, या फिर किसी मुसन्निफ़ लेखक का लिखा हुआ कविता कोई मुझे ला कर दे दे, तो वो मेरा यार है, वो मेरा गमख्वार है, वो मेरा सरदार है। अगर मेरा बस चले ना तो जो भी असली शायर है, अगर वो किताब लिखा है, गज़ल का किताब या फिर नज़्म का किताब, उसी को मैं चुरा लूँ, ठीक। और दीवान अकबर से अकबर पे कब्ज़ा जमा लूँ, यानी कि जितना भी शेर व शायरी का किताब है उस पर क्या कर लूँ मैं, कब्ज़ा जमा लूँ, उसको मैं उड़ा कर लेकर चला जाऊँ, चुरा लूँ, अगर मेरा बस चले तो। जो असली शायर है वो शेर व शायरी लिखते हैं उसको मैं चुरा कर लेकर उड़ जाऊँ, ठीक, अगर मेरा बस चले तो। ये बोल रहा है कौन? mutashayer। आगे बढ़िए।
आगे देखिए लिखा है, न था शायरी का कभी मुझको यारा, जहालत ने लेकिन बहुत ज़ोर मारा, ज़माने ने देखा है यह भी नज़ारा, फ़िज़ाओं में उड़ता है पिचका गुब्बारा, मिली है मुझे दौलत बेज़मीरी, फ़कीरी में भी करने लगा हूँ अमीरी। यहाँ पर mutashayer बोल रहा है कि न था शायरी का कभी मुझको यारा, मुझे शायरी का कभी भी शौक़ नहीं था, लेकिन जहालत ने बहुत ज़ोर मारा, लेकिन परिस्थिति ने मुझे शायर बनने पर मजबूर कर दिया, मैं अपने आप को शायर कहलवाने लगा। और ज़माने ने भी ये देखा है नज़ारा, मतलब ज़माना, ये ज़माने के लोग जो है वो ये भी नज़ारा देखे होंगे कि जब फ़िज़ाओं में यानी कि आसमान में जो है ना गुब्बारा उड़ता है तो वो अचका पचका ढचका सभी तरह का गुब्बारा उड़ता है। मिली है मुझको दौलत बेज़मीरी, फ़कीरी में भी करने लगा हूँ अमीरी, यानी कि मुझको ये जो दौलत मिल रही है वो बेज़मीरी मिल रही है और फ़कीरी में भी मैं क्या करने लगा हूँ, अमीरी करने लगा हूँ। मैं गरीब हूँ लेकिन फिर भी झूठ बोलकर चापलूसी कर कर मैं क्या कर गया हूँ, अमीर बन गया हूँ। गली दर गली खाक यूँ फाँकता हूँ कि हर रोज़ सत्तर कुएँ झाँकता हूँ, मैं क्या हूँ ये अच्छी तरह आँकता हूँ, बड़ा तो नहीं हूँ मगर हाँकता हूँ। गलत फहमियों का अजब रंग घोला, ममूले ने बदला है शाही का चोला। यहाँ पर बोल रहा है mutashayer कि गली दर गली खाक यूँ फाँकता हूँ, यानी कि एक गली से दूसरे गली जाता ही रहता हूँ, गली दर गली जाता हूँ और हर रोज़ सत्तर कुएँ झाँकता हूँ, यानी कि हर रोज़ मैं सत्तर लोगों से मिलता हूँ और उनको बेवकूफ़ बनाता हूँ, उनको उनमें उनको क्या करता हूँ मैं बटर यानी कि मक्खन लगाता हूँ ताकि वो लोग मुझको जलसा जुलूस में बुलाएं। मैं क्या हूँ ये अच्छी तरह आँकता हूँ। mutashayer बोल रहा है कि मैं क्या हूँ ये अच्छी तरह आँक लेता हूँ, मैं बड़ा तो नहीं हूँ लेकिन बहुत लंबी लंबी हाँकता हूँ। गलत फहमियों का अजब रंग घोला, ममूले ने बदला है शाही का चोला। देखिए शाही जो है ना ये एक पक्षी है जो कि बहुत ऊंचाई तक उड़ती है, तो गलतफहमियों का रंग घोलकर ममूले ने जो है ना अपने आप को शाही बताने लगा। भले ही उसके पास उतने ऊंचाई तक उड़ने की ताकत नहीं है ममूले के पास, लेकिन फिर भी गलतफहमी का रंग घोलकर वो अपने आप को ममूला जो है वो अपने आप को शाही बताने लगा। तो यहाँ पर भी जो है ना mutashayer बोल रहा है वही हाल मेरा है, मैं भी तो असली शायर नहीं हूँ, मैं भी असली शायर कहलाने की हकदार नहीं हूँ, मेरे अंदर भी तो कला नहीं है उर्दू मतलब शेर व शायरी लिखने की, लेकिन फिर भी मैं अपने आप को क्या कहलवाता हूँ, शायर कहलवाता हूँ। तो ऐसा लग रहा है कि ममूले ने शाही का चोला बदल लिया है, तो वही अपने आप को बोल रहे हैं मैं असली शायर तो नहीं हूँ लेकिन फिर भी मैं अपने आप को शाही सॉरी मैं अपने आप को शायर कहलवाता हूँ। पटना के दिल्ली दक्कन हो के पूना, न जाऊँ अगर मैं तो जलसा हो सूना, जो अफसर है उनसे कमाता हूँ दूना, हमेशा लगाता हूँ उर्दू को चूना, उसे पीसता हूँ उसे कूटता हूँ, लुटेरा हूँ मैं उर्दू को लूटता हूँ। यहाँ पर mutashayer बोल रहा है कि पटना हो या फिर दिल्ली हो, दक्कन हो या फिर पूना हो, अगर मैं वहाँ पर ना जाऊँ तो वहाँ का जलसा हो सूना, और जो अफसर कमाते हैं ना उनसे मैं कमाता हूँ दूना, हमेशा लगाता हूँ मैं उर्दू को चूना, उसे पीसता हूँ, उर्दू को मैं पीसता हूँ, कूटता हूँ, लुटेरा लुटेरा हूँ मैं, उर्दू को क्या करता हूँ मैं, लूटता हूँ। जो शायर हैं असली वो घिसते हैं चंदन, मुक़द्दर में उनके शिकागो न लंदन, अगरचे है नकली मेरे फ़न का जोबन, उसी से हुआ गुल्फ में नाम रोशन। खुशामद की मैं दाल था गल गया हूँ, कि सिक्का खोटा हूँ मगर चल गया हूँ। यहाँ पर बोल रहा है mutashayer की जो असली शायर हैं, जो खुद क्या करता है, शेर व शायरी लिखता है, जो घिसते हैं चंदन, यानी कि जो दिमाग लगा लगा कर शेर व शायरी लिखते हैं, जो असली शायर होते हैं, उनको मतलब शेर व शायरी लिखने में ही समय बीत जाता है, उनको समय ही नहीं मिलता कि किसी कहीं दूसरे जगह जाएं और जाकर शेर व शायरी, जलसे जुलूस में जाकर शेर व शायरी पढ़ें। तो उनके नसीब में, उनके मुक़द्दर में शिकागो न लंदन, यानी कि उनके मुक़द्दर में ना लंदन लिखा है ना शिकागो लिखा है, मतलब वो शेर व शायरी लिखने में ही उनका समय ख़त्म हो जाता है और वो दूसरे जगह नहीं जा पाते हैं जलसा जुलूस में। लेकिन भले ही मैं नकली हूँ तो क्या हुआ, मैं नकली शायर हूँ तो क्या हुआ, मेरा चारों तरफ नाम रोशन है, मैं हर जगह जाता हूँ, मैं शिकागो जाता हूँ, लंदन जाता हूँ, पटना जाता हूँ, दिल्ली जाता हूँ, दक्कन जाता हूँ, पूना जाता हूँ, ठीक है, मैं चारों तरफ घूमता हूँ, हर तरफ का मैं नज़ारा क्या करता हूँ, हर चारों तरफ का नज़ारा देखता रहता हूँ, ठीक। खुशामद की मैं दाल था गल गया हूँ, मैं एक खुशामद की दाल था जो गल गया हूँ, कि सिक्का खोटा हूँ मगर चल गया हूँ, मैं एक खोटा सिक्का था जो कि चल गया हूँ गलती से। जो गिरगिट का होता है वह रंग हूँ मैं, न हो लाज जिसमें वही अंग हूँ मैं, यह सच है कि हारी हुई जंग हूँ मैं, अदब के लिए बाश नंग हूँ मैं, लगा है ज़राफ़त का चेहरा पे गाज़ा, निकालूंगा उर्दू का मैं ही जनाजा। यहाँ पर mutashayer जो है वो बोल रहा है कि जो गिरगिट का होता है वह रंग हूँ मैं, यानी कि मैं गिरगिट का रंग हूँ, मैं कब अपना रंग बदल दूँ इसको मतलब ये कोई नहीं जानता, मैं गिरगिट की तरह हूँ, मैं अपना रंग बदलते रहता हूँ। ना हो लाज, जिस अंग में लाज ना हो वही अंग हूँ मैं, यह सच है कि मैं हारी हुई जंग हूँ, ये सच है कि मैं हारी हुई जंग हूँ, मैं असली शायर नहीं हूँ, और मैं अदब के लिए एक मतलब अदब के नाम पर मैं धब्बा हूँ, ठीक, अदब के लिए बास नंग हूँ मैं, यानी कि अदब के नाम पर मैं एक धब्बा हूँ, जो अदब के नाम पर मैं कमाता हूँ, उर्दू के नाम पर मैं चूना लगाता हूँ, ठीक, और अंत में मैं ही उर्दू का क्या निकालूँगा, जनाजा निकालूँगा। मतलब इतना मैं उर्दू के नाम पर कमाया हूँ, इतना चूना लगाया हूँ कि मतलब उर्दू का जनाजा मैं ही निकालूँगा, ठीक। तो ये होता है mutashayer यानी कि बनावटी शायर, किस तरह लोगों को चूना लगाते हैं, मक्खन लगाते हैं और किस तरह मतलब धनबाद झरिया वगैरह जाते हैं, आप लोग देख लिए। तो ये था आप लोगों का पूरा कविता ज़रीफ़ाना नज़्म। I think आप लोगों को पूरा कविता समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड, इस नज़्म से रिलेटेड, आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।